तो आज की इस वीडियो में आज आप लोग को डांस को पूरा टीटोरियल देने वाला हूंगा इस पहले आप लोग यह डांस वीडियो देखो जाओ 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 नहीं हो जाओ जाओ लाओ में रूख थट कर लो और उसमें रूल ऑफ ठर्ड करके एकडम फ्रेमिंग के ताथ दान्स वीडियो शूट करो गाइस तो वीडियो बहुत अच्छा बनेगा गाइस अगर आप लोग मॉबाइल से शूट कर रहे होते हैं गाइस उसमें वाइड एंगल कैमरा में मूव कर दो गाइस वाइड एंगल में अगर वीडियो बनाओगे ना गाईज तो बहुत अच्छा मुमेंट निकल का है गया दान्स का स्टेब भी बहुत अच्छा दिखेगा गाईज कि आज के डेट में तो हर किसी के वाइड वाइड एंगल केमरे है जैस तो वाइड एंगल केमरें का बहुत अच्छा यूज अगैस और वाइड एंगल बहुत स्टेबल भी रहता है हाथ से ही कर सकते हो गाई और जो अभी मेस देखे थे वह भी हैंड एंड फीच है तो इतना वाइड रहता है कि वो हिलता ही नहीं है तो उससे आप लोग शूट भी कर सकते हो गाइस तो बहुत अच्छा मतलब आप लोग का वीडियो निकल के आएगा music की हिसाब से पुरा movement लो ना गाइस तो अगर आप लोग एक जग इस्टेबल हो के अगर शॉट लोग वो इतना इंट्रेस्टिंग नहीं लगे गाइस अगर आप लोग म्यूजिक की हिसाब से movement लोगे एंड बेस जैसे बजरे करके तो उसमें बेस की हिसाब से आप कैमरा शेक भी कर सकते हो तो उसमें बहुत इंट्रेस्टिंग लगता है गाइस वीडियो तो music की हिसाब से अप लोग अगर वीडियो लोग है ना गाइस तो बहुत अच्छा वीडियो निकल के आएगा आए तीन एंगल से शूट करो गईज पहला है लो एंगल एंड मेडियम एंगल एंड हैड शॉट मतलब की इतना से शॉट जो आता है उस वीडियो उस शॉट को तीन एंगल अगर शूट कर लिए गईज तो वो मतलब डांस वीडियो अच्दम इजी से मतलब ऐटिविटी पे सबका ध्यान रहता है तो मुवमेंट को देखते हुए अगर आप तीन इंगाश शूट करोगे वो इसे मुवमेंट को तुरंट चेंज कर दोगे तो किसी को पता भी नहीं चलेगा तो तुरंट उसमें चेंज भी कर सकते हो गाइस अगर आप लोग को वीडियो अच्छा जरूर सब्सक्राइब करना गाईस क्योंकि बहुत अच्छा अच्छा डिटोरियल आता है मेरे चैनल में तो मस गाइस बाए अब